चौवालीस चालीस amplifier में audio input के कनेक्शन को लेके काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं। चौवालीस चालीस का कोई सा भी बोर्ड हो, भले ये वाला हो, भले ये वाला हो, या फिर बहुत सारे अलग अलग टाइप के भी आते हैं, सेलसन कंपनी के भी आते हैं और सेलकॉन के भी आते हैं, अलग अलग जो भी टाइप के amplifier के बोर्ड होते हैं, उनमें ऑडियो के जो इनपुट करते हैं आप, उनकी पहचान आपने कैसे करनी है। फिर सारे जो बोर्ड आते हैं उसमें wiring डायग्राम पूरा बना रहता है, यानी कि वायर वगैरह सारी अटैच रहती हैं, उन पे आप इजीली फाइंड कर सकते हैं कि audio input कहाँ से दें। जिस बोर्ड पे वायर ना लगी हो उसमें सिर्फ आपने एक कंपोनेंट देखना है, आप उस कंपोनेंट को देख के ईजीली आप audio input का पता कर सकते हैं कि इस पॉइंट से हमें audio input करनी है। तो चौवालीस चालीस जो आईसी होती है उसमें audio input सिंपली दूसरे नंबर की पिन पे होता है। ये चौवालीस चालीस जो आईसी है वन टू और इसमें भी दो आईसी लगी हुई है। यहाँ पर देखिए दो चैनल के लिए दोनों आईसी लगी हुई है, एक चैनल को ये कंट्रोल करती है, एक चैनल को ये कंट्रोल करती है। आईसी के फ्रंट में यहाँ पर चौवालीस चालीस लिखा होगा, तो उसके वैसे चौदह नंबर पिन जो एक से चौदह नंबर तक इसकी पिन होती है, चौदहवीं ग्राउंड की होती है, और जो audio input होती है दूसरे दूसरे नंबर की पिन पे आप कर सकते हैं। यानी कि आपको क्या करना है, लेफ़्ट का पॉजिटिव आपने कहाँ पे कनेक्ट करना है, दूसरे नंबर की पिन पे, और ग्राउंड करना है इस ग्राउंड पे, यानी कि चौदहवें नंबर की पिन पे इस वाले में आप कनेक्ट कर दीजिए। आपको यहाँ पर audio input के लिए ईजीली यहाँ पर कोई भी चीज़ यहाँ पर नहीं चाहिए होगी। लेकिन इस बोर्ड में बेस ट्रेबल भी है, अगर यहाँ आप audio input कर रहे हैं तो आपको बेस ट्रेबल नहीं मिलेगा, यानी कि आप बेस ट्रेबल को आप कंट्रोल इससे नहीं कर सकते बेस ट्रेबल को। अब यहाँ पर आपने बेस ट्रेबल भी कंट्रोल करना है तो इसमें एक ऐसा कंपोनेंट होता है, यानी कि इन दोनों बोर्ड पे एक ऐसा कंपोनेंट ढूंढना है जिसकी एक लेग खाली हो। वो कंपोनेंट होता है पीएफ। पीएफ का नंबर है 104। 104 नंबर के पीएफ की एक लेग खाली होती है, उसमें audio input देना होता है। डेफिनेटली सभी बोर्ड पे आपको चौवालीस चालीस के जितने भी बोर्ड होंगे उसमें आपको 104 नंबर पीएफ मिलेगा। डेफिनेटली 101% मिलेगा पीएफ 104 नंबर का, ठीक है। ये रेड वाला जो भी पीएफ आप देख रहे हैं जिसमें भी 104 नंबर लिखा है, उसमें उसकी एक लेग देखनी है, वो बिल्कुल खाली रहेगी, वो कहीं से भी अटैच नहीं होगी, बस उसमें आपने audio input करनी है। तो दो पीएफ लगे होंगे, भाई दो चैनल का है तो दो पीएफ लगे होंगे, तो दो में आप क्या करेंगे, audio input कराएंगे, एक में लेफ्ट का एक में राइट का, तब जाके आपको बेस ट्रेबल यहाँ पर कंट्रोल करने के लिए भी मिलेगा। वरना बेस ट्रेबल नहीं है, सिंपल आपके पास बोर्ड है तो यहाँ पर दूसरे नंबर की पिन पे आपने दे देना है, दोनों ऐसी के दूसरे दूसरे नंबर की पिन पे आपने लेफ्ट राइट का दे देना है। बाकी जो कॉमन यानी ग्राउंड है यहाँ पर आप चौदह नंबर की पिन पे डाल दीजिए। बाकी इसमें हम पीएफ फाइंड करेंगे, यानी कि आपको सिंपली बता दूँ फाइंड क्या करना है वो तो आप ढूंढेंगे, मैं तो सिर्फ आपको एक Guide कर रहा हूँ, ठीक है। ये है 104 नंबर की पीएफ, ये है 104 नंबर की पीएफ। यहाँ पर आप देख सकते हैं 104 नंबर, 104 नंबर इसमें लिखा हुआ है। इनकी एक एक लेग खाली रहेगी यहाँ पर, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये देखिए इसकी एक लेग खाली है, मतलब यहाँ से अटैच्ड है। ये जो लेग है दूसरी लेग आप देखिए, इसकी दूसरी लेग कहाँ से अटैच्ड है, यहाँ पर, यहाँ से जा रही है इधर पे और इधर से जा रही कहाँ पर, ये जंपर होते हुए यहाँ को आगे को जा रही है, लेकिन इसकी दूसरी लेग यहाँ पर एंड है। इस पीएफ की दूसरी लेग यहाँ पे एंड है और उसी में दूसरे वाले पीएफ की भी एक लेग यहाँ पर एंड है, यानी कि इसकी एक एक जो पॉइंट खाली है उसमें आपने लेफ्ट राइट को इनपुट करा देना है। यानी कि ये जो यहाँ पर लिखा भी है देखिए सी एन, यानी कि कनेक्टर, जो ऑडियो के आ, का जो कनेक्टर है यहाँ पर आप लगा लेंगे। देखिए यहाँ पर लेफ्ट और यहाँ पर राइट आप दे देंगे और बीच का जो है ये ग्राउंड का है, यानी कि यहाँ पर आप ग्राउंड लगा देंगे। जो आपके ऑडियो के सिग्नल आते हैं ना, एक लेफ्ट आता है एक राइट आता है एक ग्राउंड आता है, तो ग्राउंड को आप बीच में डाल दो, लेफ्ट को यहाँ पर, राइट को यहाँ पर। ठीक है, 104 नंबर की पीएफ यहाँ पर हमें मिल चुकी है। अब यहाँ भी इस बोर्ड में भी 104 नंबर की पीएफ हमने ढूंढनी है जो जिसकी एक लेग खाली हो। तो यहाँ पर वो 104 नंबर की पीएफ कौन सी हो सकती है, ये देखिए यहाँ पर 104 लिखा हुआ है, इसको अभी ट्रैक करेंगे, इसकी एक लेग खाली रहेगी तो ट्रैक करेंगे। दूसरी यहाँ पर हो सकता है ये वाली हो, एक मिनट चेक करते हैं, हाँ ये वाली है। अब इसके उल्टे साइड को देखेंगे तो ये देखिए उस 104 नंबर की पीएफ में ऑडियो के लिए यहाँ पर लगाए गए हैं लेफ्ट और राइट के, एक ये वाली 104 नंबर की पीएफ और 104 नंबर की नहीं, हमने पहले ये वाला बताया था, इसकी एक लेग खाली है कि नहीं, हाँ इसकी एक लेग खाली यहाँ पे अटैच्ड है, दूसरी ये है। तो जैसा एक और ये वाली 104 नंबर की पीएफ कहाँ से अटैच्ड है, हाँ इससे कोई मतलब नहीं, इसकी दोनों लेग बिजी हैं। अब इन दोनों की एक एक लेग खाली, यानी कि 104 नंबर की पीएफ जो ये है इसको उल्टा करके देखें, एक लेग यहाँ से अटैच्ड है, दूसरी लेग खाली है, बिल्कुल यहाँ पर खाली है, इसीलिए यहाँ पर ऑडियो के लिए यहाँ पर जोड़ा गया इनपुट के लिए, और दूसरे चैनल के यहाँ पर जोड़ा गया है। बाकी तीसरा वाला आप जो ग्राउंड का है वो आप बॉडी में कहीं भी आप या फिर चौदहवें नंबर पिन भी जोड़ दो, या फिर जो भी आपको ग्राउंड वाला पॉइंट मिले वहाँ पर आपने जोड़ लेना है। तो इस तरीके से चौवालीस चालीस के बोर्ड में 104 नंबर की पीएफ आपने फाइंड करनी है, उसकी एक लेग खाली होनी चाहिए, एक लेग कहीं से भी अटैच नहीं होनी चाहिए। मतलब एक लेग का पॉइंट जो एंड होता है एक जगह पे मिलेगा, उससे आगे कोई और आपको कनेक्शन मिलेंगे ही नहीं। तो वहाँ पर आपने ढूंढना है तो आपको ईजिली वहाँ पता चल जाएगा कि वो audio input का है। तो वहाँ पे audio input करेंगे तो आपको बेस टेबल वहाँ पर कंट्रोल करने के लिए तब मिलेगा, नहीं तो आप दूसरे नंबर पिन पर डाल दो, बेस टेबल कंट्रोल नहीं कर पाओगे। हाँ वॉल्यूम से ज़रूर आपको कंट्रोल मिल जाएगा, क्योंकि वॉल्यूम के लिए फिर अलग से आपने स्विच लगाना पड़ेगा। अगर यहाँ पर आप इनपुट करते हो तो वॉल्यूम बेस टेबल तीनों यहाँ पर काम करेंगे। बाकी स्पीकर के लिए आप जो आउटपुट लेना चाहते हो आईसी के जो है यहाँ पर देख सकते हो बारहवें और दसवें नंबर की पिन जो है स्पीकर के आउटपुट के लिए होती है, यानी कि ये है चौदहवें नंबर की पिन, इससे पहले यहाँ पर ये बारह, ये ग्यारह और दस, दस और बारह नंबर की जो पिन होती है आईसी की, उससे स्पीकर आउटपुट होता है। यानी कि आपने कोई भी ज़्यादा मशक्क़त नहीं करनी है, दस और बारह नंबर की पिन पे आपने स्पीकर की वायर लगा देनी है प्लस माइनस की, और इस चैनल में आपने राइट की, इस चैनल में लेफ्ट की लगा लेनी है, ठीक है, दस बारह नंबर की पिन पे। तो इसकी डिटेल वायरिंग मैंने दूसरे चैनल पर डाली हुई है, उसको देख लीजिए, आप अच्छी तरीके से सीख जाएंगे। तो फिर वीडियो को एंड करते हैं, लाइक करके शेयर ज़रूर कर लेना।